Hello dear friends, how are you? This is lecture number 25. Lecture number 25 of हमारे पास जो लेक्चर सीरीज चल रही है Code of Criminal Procedure 1898 के अंदर हम जो चैप्टर डिस्कस कर रहे थे कौन सा, चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 के ए बी पोर्शन हमने डिस्कस कर लिया था। सी पोर्शन हमारा है proceedings in all cases subsequent to order to furnish security. जो आर्डर हमारे पास हो जाता है सिक्योरिटी फर्निश करने के लिए, ठीक है, सिक्योरिटी फर्निश करने के लिए जो आर्डर हो जाता है उनके बाद जो भी कार्रवाई है वो हमारे पास सी पोर्शन के अंदर आ जाती है, जिसके अंदर लेक्चर 120 से लेकर 120 ए तक आ जाता है। अब सेक्शन 120 बात करता है commencement of period for which security is required. अब कितना वक्त जो है हमारे पास, कितना वक्त नहीं, हमारे पास वो वक्त कब स्टार्ट होगा जब जो है जो सिक्योरिटी जो मांगी गई है, जो ज़मानत मांगी गई है, उसका वक्त, उसका period means time, period means time, वो टाइम कब स्टार्ट होगा? वो टाइम तब स्टार्ट होगा जब वो सेंटेंस जो है, जिस शख्स को सेंटेंस हुई है मीन्स सज़ा जो हुई है शख्स को, वो सज़ा जैसे ख़त्म होगी उसके बाद वो टाइम स्टार्ट हो, हो जाएगा, ठीक है। और सब सेक्शन 2 के अंदर ये बात करता है कि दूसरे जो भी केसेस हैं उसके अंदर जो मजिस्ट्रेट हैं वो बेहतर समझे for sufficient reason से फिक्स अ लेटर डेट, कोई और डेट भी मुकर्रर कर सकता है। अब सब हमारे पास सेक्शन 121 क्या बात करता है, contents of bond, कि बॉन्ड के अंदर क्या लिखा होता है। बॉन्ड के अंदर यही लिखा होता है कि आपने जो है पब्लिक पीस जो है वो मेंटेन करना है, वो मेंटेन रखना है, उसके लिए ज़मानत आपने देनी है और अपने अच्छे बिहेवियर के लिए आपने जम, आप बाइंड हैं, आप उनके लिए पाबंद हैं। आ रही बात समझ में? अगर जो हमारे पास बॉन्ड जिस चीज़ के लिए आपने दिया है, जिन बात के लिए, अपने अच्छे बर्ताव के लिए या फिर जो अमन अमान बरकरार रखने के लिए, अगर उनमें से किसी भी बात का आपने वायोलेशन की तो फिर वो क्या माना जाएगा, वो ब्रीच ऑफ द बॉन्ड माना जाएगा। जो आपने मचलके जमा की उनकी खिलाफ वर्जी हो जाएगी। ये बॉन्ड्स के अंदर दिए गए होते कि बॉन्ड्स के अंदर मवाद क्या होगा, बॉन्ड्स का जो बॉन्ड्स हम देते हैं, ठीक है। अब सेक्शन 122 बात करता है power_to_reject_sureties। अब आ, हमारे पास मजिस्ट्रेट के पास पावर है कि जो श्योरिटी दे रहा है उसको रिजेक्ट कर सकता है या फिर रिफ्यूज़ कर सकता है। क्या कर सकता है? रिफ्यूज़ कर सकता है, इनकार कर सकता है, उस बात से लेने से इनकार कर सकता है, किसी भी जामिन को लेने से।
आ रही बात समझ में? अगर वो बेहतर समझे तो। अगर अगर ज़मानत किसी शख्स की ली गई है और उसके बाद भी वो रिफ्यूज़ कर सकता है एक्सेप्ट करने से, या फिर एक्सेप्ट कर लिया है उसके बाद उसको क्या कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है। अगर ये इस सेक्शन के तहत अगर किसी शख्स की श्योरिटी जो है रिजेक्ट हो जाती है या फिर बॉन्ड रिजेक्ट हो जाता है या फिर एक्सेप्ट करने से रिफ्यूज़ कर लेता है मजिस्ट्रेट, तो फिर क्या इसकी रेमेडी है? इसकी रेमेडी होगी section 406 A, 406 A C R P C. C R P C के section 406 A means 406 ए, 406 ए के अंदर क्या होगी? अपील होगी। अपील में क्या बताया गया है? वहाँ पर अपील एक हमारे पास अपील के अंदर I think बताया गया है appeal from orders refusing, refusing to accept or rejecting a surety. अगर श्योरिटी जो है सेक्शन 122 के अंदर रिजेक्ट की जाती है या रिफ्यूज़ की जाती है तो फिर उसकी अपील हो जाएगी 406 ए के अंदर, CrPC के सेक्शन 406 के 406 ए के अंदर। कहाँ होगी? ये होगी हमारे पास सेशन जज के पास, मीन्स सेशन कोर्ट के अंदर, सेशन कोर्ट के पास ये अपील होगी। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं सेक्शन 123। 123 बात करता है imprisonment in default of security. अब सिक्योरिटी जो है आप नहीं दे रहे, जिसके अगेंस्ट में हमारे पास क्या हुआ है, आर्डर हुआ है सिक्योरिटी देने का, मगर वो सिक्योरिटी नहीं दे रहा है, तो फिर उसको क्या किया जाएगा, उसको इम्प्रिसोन किया जाएगा, मीन्स उसको जेल में डाला जाएगा, मीन्स जेल में डिटेन किया जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। किसकी वजह से? सिक्योरिटी ना देने के वजह से, मीन्स वो डिफ़ॉल्ट में उनको जेल भेजा जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, बिल्कुल आसान है। अगर ये आप ये किसी स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी कि सर ये जो है हमारे पास फार्मल सेक्शंस हैं, आप हमें समझा दिया करें, हम जो है खुद ही इसकी जो है बेड रीडिंग कर लिया करेंगे। यहाँ तक बात क्लियर है। सेक्शन 123, 123 के अंदर अगर किसी किस्म का कोई सवाल हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर किसी शख्स के अगेंस्ट में कोई सिक्योरिटी का आर्डर हुआ है, फॉर एग्जांपल कोई ए है, ए जो है हमारे पास कोई ऐसा शख्स है जिससे खतरा है कि ये जो है पीस को नुकसान पहुंचा सकता है, मीन्स पब्लिक जो पीस है उसको नुकसान पहुंचा सकता है, तो फिर उससे क्या ले सकते हैं हम, सिक्योरिटी मांग सकते हैं कि आप अब क्यों ना अपनी सिक्योरिटी दें या फिर अपना बॉन्ड दें या जो भी दें। अगर वो नहीं देता है तो फिर उसको जेल में डाला जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद हम चले जाते हैं सेक्शन हमारे पास 24। 24 बात करता है power to release persons imprisoned for failing to give security. अब जो शख्स Power to release person imprisoned for failing to give security. जिस शख्स को हमारे पास सेक्शन 123 crpc के तहत जेल में रखा गया था, इन डिफ़ॉल्ट सिक्योरिटी न देने के डिफ़ॉल्ट में, ज़मानत ना देने के डिफ़ॉल्ट में जिस शख्स को जेल में डाला गया था, जिस शख्स को ठीक है डिटेन किया गया था, उसको रिलीज़ करना। अगर हमारे पास ये रिलीज़ कौन कर सकता है? ये रिलीज़ हमारे पास सेशन जज को पावर है, वो सेशन जज हमारे पास रिलीज़ कर सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है? अगर यहाँ तक बात क्लियर है तो इसके बाद हम आगे चलते हैं सेक्शन 125। 125 बात करता है power of session जज to cancel any bond for keeping the peace और गुड बिहेवियर। अब सेशन जज को इख्तियारात दिए गए हैं कि अगर किसी शख्स के हमारे पास अगेंस्ट में कोई आर्डर हुआ था हमारे पास अमन अमान बरकरार रखने के लिए और अप, अपना अच्छा बिहेवियर बरकरार रखने के लिए, तो फिर उस आर्डर को कैंसिल करने का, उस आर्डर को कालादम करार करने के इख्तियारात भी हमारे पास सेशन जज रखते हैं। जब किसी भी वक्त अगर वो बेहतर समझे, अगर किसी कोर्ट ने इससे जो सबआर्डिनेट, फॉर एग्जांपल सबआर्डिनेट कौन है, इनसे सबआर्डिनेट मजिस्ट्रेट्स हैं, जो भी मजिस्ट्रेट्स हैं, अगर किसी मजिस्ट्रेट्स ने आर्डर किया था किसी शख्स के अगेंस्ट में गुड बिहेवियर और पीस को मेंटेन करने के लिए, अरे बॉन्ड एग्जीक्यूट करवाया था, तो सेशन जज जो है उसको कैंसिल कर सकता है, ठीक है, इस ग्राउंड पर कि वो अब ज़रूरी नहीं है। जैसा आप ऐसा समझ लें कि thinking it no longer necessary that the person should be bound over, कि जिस शख्स के अगेंस्ट में ऐसी हमारे पास सिक्योरिटी का आर्डर हुआ, जिस शख्स के अगेंस्ट में बाउंड, बॉन्ड का आर्डर हुआ है, वो अब पाबंद रहने के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो आइंदा भी पाबंद रहे, तो फिर ऐसे ये हमारे पास सिक्योरिटी को कैंसिल कर सकता है और डिस्चार्ज कर सकता है, डिस्चार्ज मीन्स रिलीज़ कर सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं सेक्शन 126। 126 क्या बात करता है? Discharge of sureties. Discharge of sureties, जो श्योरिटीज जो दी गई हैं उन, उनको रिलीज़ करना। अब श्योरिटी जो दी गई है, ठीक है, अगर अब सेशन जज ये बेहतर समझे, ठीक है, कि अमन अमान बरकरार रखने के लिए वो फॉर सॉरी ये श्योरिटी जो है, ये डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटीज एक अलग से एक टॉपिक है। ये कब अप्लाई होता है? जब फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल से समझा देता हूँ, कोई ए है, ए के अगेंस्ट में हमारे पास, अ, हमारे पास पीस मेंटेन करने के लिए या फिर गुड बिहेवियर का कोई आर्डर हुआ था सिक्योरिटी का, ठीक है। और बी के लिए से जामिन किसने दिया था, हमारे ए के लिए बी जो है वो जामिन बन गया था, मीन्स सिक्योरिटी बन गया था, इन्होंने सिक्योरिटी दी दी थी बी ने ए के लिए कोर्ट में, ठीक है, अपना बॉन्ड दिया था या फिर ये सिक्योरिटी था। तो फिर ये कोर्ट में अप्लाई कर सकता है कि ये जो मैंने सिक्योरिटी दी थी, मैंने जो बॉन्ड दिया था वो मेरा बॉन्ड कैंसिल समझा जाए, क्योंकि अब मुझे खुदशा है या किसी भी ग्राउंड पर, ठीक है, कि ए जो है वो कंसील कर सकता है या ए कुछ भी कर सकता है। अब ऐसे ग्राउंड पर वो ग्राउंड नहीं लिखे गए, मगर बी अप्लाई कर सकता है किसी भी वक्त। तो फिर बी जो है वो सेशन कोर्ट में या फिर उसी मजिस्ट्रेट के पास जहाँ पर इसने किसी मुजरिम के लिए अपनी जम, अपनी ज़मानत दी थी, अब खुद जो है जामिन पड़ा था उसके अंदर, अब जो है वहाँ से दरख्वास्त दे सकता है कि इसमें से मुझे खारिज किया किया जाए। अब इसमें ग्राउंड नहीं बताएगी कि किस ग्राउंड पर, ठीक है। ऐसी एप्लीकेशन अगर वो शख्स कोर्ट में देगा तो फिर इस एप्लीकेशन के बाद कोर्ट जो है उस शख्स को समन भेजेगी या फिर गिरफ्तारी के वारंट इशू करेगी कि ऐसे शख्स को गिरफ्तार करके कोर्ट में लाया जाए, ठीक है, क्यों ना वो अपनी फ्रेश सिक्योरिटी पेश करे। आ रही बात समझ में? फ्रेश सिक्योरिटी, क्योंकि आपकी जामिन जो है वो अपनी ही सिक्योरिटी कैंसिल करा रहे हैं, ठीक है। अब जो आप जो है अपनी और कोई ताज़ा हमारे पास ज़मानत दें, ज़मानत पेश करें। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं सेक्शन 126 ए। सेक्शन 126 ए बात करता है security for unexpired period of bond. अब unexpired period of bond means किसी अनलिमिटेड या फिर अनएक्सपेक्टेड पीरियड, किस पीरियड के लिए? अनएक्सपेक्टेड मीन्स जिसका कोई अंदाज़ा हम ना लगा सकें, कोर्ट आर्डर कर सकती है किसी भी शख्स के अगेंस्ट कि आप जो है अनएक्सपेक्टेड पीरियड तक अपनी सिक्योरिटी दें, अच्छे बिहेवियर या फिर पीस को मेंटेन करने के लिए। क्यों? ये किस हमारे पास है, हमारे पास ये सेक्स, इस जो सेक्शन है 126 ए जो सेक्शन है, इसके अंदर कार्रवाई किस वक्त होती है? इसके अंदर कार्रवाई उस वक्त होती है जब सेक्शन हमारे पास 122 के सब सेक्शन 3 के अंदर अगर कोई आर्डर हुआ था या फिर वारंट इशू हुए थे उस, या फिर सब सेक्शन हमारे पास 2 जो है 26 का, ठीक है, 126 का, उसके तहत अगर इनके अगेंस्ट में आर्डर हुआ था, समन्स हुआ था कि आपकी जो जामिन है वो अपना जामिन जो है कैंसिल करवा रहे हैं, आप अपना फ्रेश जामिन दें, तो ऐसे ग्राउंड पर कोर्ट जो है आइंदा अनएक्सपायर्ड पीरियड के लिए उनसे बॉन्ड मांग सकती है, तलब कर सकती है। यहाँ तक बात क्लियर है, बिल्कुल आसान है। इसके बाद हम हमारे पास लेक्चर नंबर 9 डिस्कस करेंगे। अगर इसके अंदर किसी भी किस्म का कोई भी सवाल हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है zero three Double zero double three four seven two eight five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आप इन पर मुझे व्हाट्सएप करके कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। ठीक है, ये मैं फार्मल हमारे पास पढ़ा रहा हूँ। इसके अंदर जो चीज़ें आपके प्रैक्टिस में ज़्यादा काम की नहीं उनको फार्मल तरीके से पढ़ाऊँगा, और जो चीज़ें हमारे पास प्रैक्टिस के अंदर ज़रूरी हैं उनको डिटेल में मैं आपसे जो है लेक्चर शेयर करूँगा। आ रही बात समझ में? पहले हम बैरिंग रीडिंग जो है मुकम्मल CrPC की क्लियर कर लें, उसके बाद जो है हम मेन टॉपिक ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.